वो खूबसूरत एक्ट्रेस, जिनकी पहली फिल्म से ही इनकी अदाओं और सुंदरता के चर्चे अखबारों की सुर्खियां बन गई थी, जो फिल्मी बैकग्राउंड से ना होने के बावजूद भी बड़े डायरेक्टर की फिल्म से लॉन्च हुई और अपनी पहली ही फिल्म से स्क्रीन पर छा गई। उन्होंने एक दो नहीं तेरह सालों में चालीस फिल्में की और फिर अचानक बॉलीवुड से गायब हो गईं। क्या आप यकीन करेंगे इस चुलबुली और सांवली सलोनी हसीना को देख फिल्म मेकर इम्प्रेस हो गए थे। रातों रात वो स्टार बनी, लेकिन कहलाए हिट फिल्म की फ्लॉप हीरोइन। इस हसीन अदाकारा की पर्सनल लाइफ हमेशा एक रहस्य बनकर रही। न ही इनके माता पिता के बारे में कोई जान पाया और न ही ये पता चला कि मीडिया से यह क्यों इतना घबराती रही। कौन थी ये रहस्यमय अदाकारा और क्यों बेहद अजीब रहे रही इनकी जिंदगी, आज बात बारे में। तस्वीर से देख आप शायद अंदाजा न लगा पाए हो। क्या आपको वो गाना याद है, हाय अल्लाह ये लड़का कैसा है दीवाना? इस गाने में नजर आई एक्ट्रेस काजल किरण। काजल बॉलीवुड की दुनिया से ताल्लुक नहीं रखती थी। उनका बैकग्राउंड फिल्मी नहीं था, लेकिन इसके बाद भी उन्होंने यहाँ एंट्री ली और कई फिल्में की। टैलेंटेड और खूबसूरत होने के बावजूद कभी वह मुकाम हासिल नहीं हुआ और फिर तेरह साल के छोटे करियर में लगभग चालीस फिल्में की और फिर खामोशी से फिल्मी दुनिया को अलविदा कह गईं। काजल की फिल्मी दुनिया में आने का कहानी बेहद दिलचस्प है। पढ़ाई पूरी होने से पहले ही कुछ दोस्तों के कहने पर काजल किरण ने अपने फोटोशूट कराए और कई कास्टिंग डायरेक्टर्स को भेज दिए। कुछ दिनों तक ये सिलसिला चलता रहा। उन्होंने कई स्टूडियो के चक्कर भी लगाए और कई फिल्मों के लिए मेकर्स से मुलाकात भी की। तभी उनकी मुलाकात फिल्म डायरेक्टर नासिर हुसैन से हुई। नासिर साहब उनसे मिलकर काफ़ी इम्प्रेस हुए। उनका स्टाइलिश अंदाज, खूबसूरत आंखें और बात करने के तरीका, सब कुछ फिल्म मेकर को भा गया और उन्होंने काजल को अपनी फिल्म के लिए साइन कर लिया। साल उन्नीस सौ सतहत्तर में वह ऋषि कपूर के साथ फिल्म हम किसी से कम नहीं में नजर आई। नासिर हुसैन ने रोमांटिक कॉमेडी फिल्म हम किसी से कम नहीं में काजल को मुख्य भूमिका निभाने के लिए चुना था। ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एक बड़ी हिट साबित हुई थी और काजल रातों रात स्टार बन गई। फिल्म को क्लासिक फिल्म का दर्जा मिला और काजल भी सबकी न उन्नीस सौ अस्सी में उन्होंने फिल्म साइन की मांग भरो सजना। इस फिल्म ने काजल ने मुख्य भूमिका गीता सिन्हा के रूप में अभिनय किया, जो जीतेंद्र की नायिका थी। इस फिल्म में रेखा और मौसमी चटर्जी भी नजर आई थीं। काजल ये फिल्म भी कमर्शियल ही सफल रही और ये साल की आठवीं सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म बनी। जरों में आ गई। काजल को लगा था कि इस फिल्म के साथ उनका करियर चमकेगा, लेकिन अफसोस ऐसा हुआ नहीं। दरअसल जब काजल किरण हम किसी से कम नहीं की शूटिंग कर रही थी, तब निर्देशक नासिर हुसैन ने फिल्म रिलीज होने तक कोई और फिल्म साइन नहीं करने के लिए उनसे कहा था। इस कारण अन्य फिल्म मेकर्स ने उनसे दूसरी फिल्मों के लिए संपर्क ही नहीं किया, क्योंकि उन्हें मालूम था किरण और हुसैन के बीच एक तीन साल का कॉन्ट्रैक्ट हुआ है तो फिलहाल वह किसी और के लिए काम तो करेगी ही नहीं। इस तरह काजल के हाथ से बालिका वधू और अंखियों के झरोखों से जैसी फिल्में निकल गईं, जिसका इन्हें बहुत अफसोस हुआ।
दरअसल जब काजल किरण हम किसी से कम नहीं की शूटिंग कर रही थी, तब निर्देशक नासिर हुसैन ने फिल्म रिलीज होने तक कोई और फिल्म साइन नहीं करने के लिए उनसे कहा था। इस कारण अन्य फिल्म मेकर्स ने उनसे दूसरी फिल्मों के लिए संपर्क ही नहीं किया, क्योंकि उन्हें मालूम था किरण और हुसैन के बीच एक तीन साल का कॉन्ट्रैक्ट हुआ है तो फिलहाल वह किसी और के लिए काम तो करेगी ही नहीं। इस तरह काजल के हाथ से बालिका वधू और आंखियों के झरोखों से जैसी फिल्में निकल गईं, जिसका इन्हें बहुत अफसोस हुआ। 1980 में उन्होंने फिल्म साइन की मांग भरो सजना। इस फिल्म ने काजल ने मुख्य भूमिका गीता सिन्हा के रूप में अभिनय किया, जो जितेंद्र की नायिका थी। इस फिल्म में रेखा और मौसमी चटर्जी भी नजर आई थीं। काजल ये फिल्म भी कमर्शियल ही सफल रही और ये साल की आठवीं सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म बनी। उसी साल फिल्म सबूत में काजल दिखाई दी, जो एक हॉरर फिल्म थी। इस फिल्म को ज़्यादा सफलता नहीं मिली और बॉक्स ऑफिस पर यह ज़्यादा पैसे भी नहीं कमा पाए। फिल्म के रिलीज होने के बाद फिल्म समीक्षकों ने लिखा कि फिल्मी करियर की शुरुआत नहीं इस तरह की फिल्में करने से उन्हें आगे चलकर इसका मूल चुकाना पड़ सकता है और आगे चलकर हुआ भी कुछ ऐसा ही। इसके बाद उन्होंने कई फिल्में की, जिसका फायदा उन्हें रत्ती भर नहीं हुआ। इन फिल्मों में हमसे बढ़कर कौन, हमसे है जमाना जैसी फिल्में शामिल हैं। उन्हें समीक्षकों ने हिट फिल्म की फ्लॉप हीरोइन का तमगा दिया। लगातार फिल्में फ्लॉप होने और लगातार करियर ग्राफ नीचे गिरता जा रहा था। तभी उन्होंने दूसरी भाषाओं की फिल्मों में काम करने का फैसला लिया। उन्होंने कन्नड़ और मलयालम फिल्में की जो सुपरहिट साबित हुई, लेकिन इससे बॉलीवुड में उन्हें फायदा नहीं हो रहा था। लगातार फ्लॉप होती फिल्मों को बाद उन्होंने 1990 में फिल्मी करियर से संन्यास ले लिया। काजल किरण की आखिरी फिल्में दीवाने, कुर्बानी रंग लाएगी, राजू दादा, आखिरी संघर्ष रही, जो इनके संन्यास लेने के बाद के अगले कुछ सालों तक रिलीज होती रहीं। उन्नीस सौ सत्तानवे की आखिरी फिल्म रिलीज हुई, उसका नाम था आखिरी संघर्ष। इसे इत्तेफाक कहें ये किस्मत का खेल, काजल किरण का पूरा करियर संघर्ष करता रहा और आखिरी संघर्ष इनकी आखिरी फिल्म साबित हुई। एक्ट्रेस ने अपनी पर्सनल लाइफ को तो पूरी जिंदगी में बिल्कुल सीक्रेट रखा और लो प्रोफाइल ही रखा। वह कभी भी अपने निजी जिंदगी के बारे में ज़्यादा खुलासा नहीं किए और न ही इस बारे में मीडिया से बात करती और न ही किसी से साथी कलाकार से। उनकी निजी जिंदगी बहुत ही रहस्यमयी है। उनके माता-पिता, उनके परिवार के भी बारे में किसी को बहुत ज़्यादा नहीं जानकारी थी। कहते हैं उन्होंने फिल्मों से संन्यास लेने के बाद शादी कर ली थी। लोग ये जानते हैं कि पता था उनके पति एनआरआई हैं, लेकिन ये शादी कब और कहाँ हुई यह कोई नहीं जानता।